हाय छात्रों, नमस्कार। हमने अपने पिछले वीडियो में प्रक्षेप के बारे में बहुत अधिक चर्चा की, जिनसे हमें पता चला कि प्रक्षेप का जो पथ होता है वो परवलयाकार होता है, यानी prakshep gati होती है वो परवलयाकार पथ पर होती है। तो इस गति के होने के लिए कुछ आवश्यक शर्तें हैं। अगर कोई कण उन शर्तों का पालन करता है तभी वह पिंड परवलयाकार पथ पर गति कर पाएगा, अदरवाइज उसकी जो पथ है वो चेंज हो जाएगा, परवलयाकार न रह करके दीर्घ दीर्घ हो सकता है। आइए इनकी शर्तों के बारे में जानते हैं। नंबर एक, प्रक्षेप द्वारा जो प्राप्त ऊंचाई है वो बहुत अधिक नहीं होना चाहिए। यानी जब किसी गेंद को फेंका जाता है, यहाँ से किसी गेंद को इस तरीके से फेंका जाता है तो ये इस तरीके से गति करती है, तो ये जो ऊंचाई है एच, ये बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी तो जो जी गुरुत्वीय त्वरण का परिमाण है वो बदल जाएगा, जिसके कारण जो पिंड की गति है वो परवलयाकार नहीं रहेगी। तो एक तो ये इसकी शर्त है। नंबर दो, दूसरी शर्त क्या है, प्रक्षेप का जो क्षैतिज परास है वो भी बहुत अधिक नहीं होना चाहिए। यानी यहाँ से किसी गेंद को फेंका गया है, यहाँ से होते हुए यहाँ पर गिरी है, तो ये, ये दो बिंदुओं के बीच की दूरी होती है, ये होती है क्षैतिज परास। तो ये क्षैतिज परास है ये भी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। अगर ये ज़्यादा होगी तो जो गुरुत्वीय त्वरण है जी, इसकी डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। और इसकी एक तीसरी शर्त है, वो क्या है, यानी जो प्रक्षेप का जो प्रारंभिक वेग है वो कम होना चाहिए, जिससे कि वायु का प्रतिरोध नगण्य रहे। यानी जब गेंद को यहाँ से फेंका जा रहा है तो इस समय इसका जो प्रारंभिक वेग है उसकी वैल्यू कम रहनी चाहिए, because क्योंकि जो वायुमंडल में एयर उपस्थित होता है, वायु, जिसके कारण उसका प्रतिरोध है उसका प्रभाव बहुत कम हो। तो किसी भी कण की परवलयाकार पथ पर परवलयाकार गति होने के लिए ये तीन आवश्यक शर्तें हैं। अगर पिंड इन तीनों शर्तों का पालन करता है तो वह परवलयाकार पथ पर गति करेगा, अदरवाइज नहीं करेगा। धन्यवाद दोस्तों।